गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम अवतार सिंग फर्षवान, मैं उत्राखंड की सुन्दर वादियों से नंदा नगर से आपको रिपोडिंग दे रहा हूँ, आज मैं आपको सुन्दर यूद दिखाऊंगा, क्योंकि आज मैं अपने खेत में जो काटने जा रहा हूँ तो अभी मैंने अपने साथ में एक रसी और एक दरांती ले लिया है, और इनको ले करके मैं पिताजी के साथ में अपने खेत में जाओंगा, और वहां से जो की काट करके और भारे लगा करके लेके आओंगा, खेत में जाने से पहले, मैं अपने बच्छी के लिए थोड़ा अब गहस खिलाओंगा, फिलेए फ्ट्ट घंबाज थोड़ा गहस डालता हों मैं अरो बच्ची गहस अच्छा खाती है आप देख सोते हैं मारी बच्चिया गहस खा रहे है ले खाय COM अब मेने अंदर से गहस ले करके और अपने गाय के लिए दिया है और गाय भी सुन्दर से घास खाएगी देखा ले और मैं अब अपने खेट में जाओंगा जोग काटने के लिए आज का मुख्या काम है खेट से जोग को काट करके घर में लेके आना अभी मैं जोग काटने के लिए खेट के लिए जा रहा हूँ यहां से थोड़ा करीब 200 मिटर नीचे हमारा खेट है और यहां पर थोड़ा है बांज के पेड़ भी है और उपर अपना मकान भी दिख रहा है जो आपको यह सामने पिले पिले के दिख रहे हैं यह जोग के खेट हैं जो अभी तयार हो गए हैं अभी हमारे काओं में जो और गय हूँ आजकल होता है तो लोग जो के कटाई सुरूग कर दिया है और यहां पर यह जो इसपेसली पहले तो जो के रोटिया भी बन दिती ती और मेटिकली बहुत बेनिफिटेड है देखे मैं अपने खेट में पहुंच गया हूँ कितने अच्छे पिले-पिले जो हो रखी है और अभी मैं अपने द्रांते से खुर्पी से इसको काट करके और फिर कर लेके चले जाओंगा जो के कटाई करना सुरू कर दिया है और इसको काट करके अभी तो ये तो ये तरांती है तरांती से काट रहा हूं तो बहुत अच्छा लग रहा है साथ जिनके बाद घर का काम करने को मिल दा है तो इसका अपनाई ही आनंद है कि हम किसान की बेत्री है किसान के बेत्री करने समसे अच्छा लगता है वोरी देर में मैं पूरे कित को कम भीग करके ह। यह जो है कि मारे यहां गारे बैसों को भी देते हैं और इन्चान भी खाते हैं कि यह स्वास्ते के आप देते हैं कि अध्डली झाली के आपा जुए हैं यह जह जह हैं कि अुई बगली कैसे अवादिज देते हैं कि यह सुआ हैं कि दो शुआ हैं कि आपेज़ सेखुआ मैं यह सुआ है चुआ है झाल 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 तोस्तों पिताजी और मैंने करीब और ठेथकार देया, थोड़ा किनारे पे बचा हुआ है, अभी मैं जितने भी ये जो कटे हैं, उती फूली बना करके, और पिर भारे पे गर लेकर जाओंगा, और पता जी वहां पे बैठ करके थोड़ा ज्यस्ट कर रहे हैं, दोस्तों, टोपी और मॉपलर इसलिए पहना है, जिससे इती धूप न लगे, आंकों में चस्मा भी पहना है, ये अपने शेप्टी के लिए है, तो उनकी दिन के टाइम में धोग ज्यादा होती है, जिसके कारां काम करने में तखरीप होती है, और मॉस्ट आज का कटाई का काम हमने कम्प्रिट कर लिया है, अमें इनके पूली बनाओंगा, और अधू, आंकों अधू, आंकों में खाय। अभी मैंने जो की पुली बनाने काम भी लगबग पूरा कर लिया है और थोड़ा जो कारना बागी है जो की पिताजी काट रहे हैं और ये पुली बनाने के बाद मैं बारा लगाना शुरू कर दूँगा वैसी के उपर दोस्तों अभी मैंने सबी के गठी बना करके भारी भी लगा दी है अभी मैं इस भारी को अभी घर लेके जाओंगा और कुछ बाकी बचा है फिर दुबारा खेत में आ करके इसको भी लेके जाओं आला केट उस साइड में अभी बाकिया काटना तो देखते हैं आज काट सकता है क्योंकि अभी दोफ होने लग गई है और यहां पर भी पिताज जे और हमने अल्मोस्ट पुरा केट जो काट दिया है कि अजवर की है कि अजवर अभी घर लेकर जांगा अजवर फ़र फ़रा हो रहे है कि अज़र आए उपर चाले परेगी इस ते गार में अज़र बनागाए मैं जो कि भार एक घर में रख दिया है घर में जोग कर के चौप में रख दिया है और अब इसको रह्षी फोल करके तुबारह फिर लेने के लिए लोग, जो बहारे लीए करते आ जाओंगी और लो आप सो रहा हुँगे कि मैंने ये ड्रेस क्यों पहणी है ये अलो ड्रेस tusling मेही इंडेन निभी का रेण्पॉत है जो हाँ पर लेके किने के लिए काम हा रहा है क्योंके ये जो का के के स्थु मस्य है अभी यहां पे रख लिया है अभी इसको मुठ्य बना करके अफिर आगो पर सुखाई है तो आज मेरा जोटकी कटाईगा काम यहीं पे समात होती है यूदा कराऊते हैं क्याक्या काम तरें क्याक्या काम करें यूज दो जो जाए्ट भाल अविंगा को बात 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 है